गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग पाठ दस ठेस देखेंगे, जो एक पूरक पठन है बच्चों। ठेस शब्द का अर्थ है बच्चों, किसी के दिल को दुखाना। देखते हैं इसके रचनाकार कौन है। इसके रचनाकार बच्चों फणीश्वरनाथ रेणु जी हैं। इनका परिचय देख लीजिए। इनका जन्म हुआ सन 1921 पूर्णिया, बिहार में और इनका मृत्यु हुआ सन 1977 में। परिचय देखिए बच्चों, हिंदी कथा, कथाधारा का रुख बदलने वाले फणीश्वर नाथ रेणु जी को आज़ादी के बाद के प्रेमचंद की संज्ञा दी जाती है। प्रेमचंद कौन थे बेटा? तो बच्चों, प्रेमचंद एक लेखक हैं जिनको सम्राट कहा जाता है। ले, लेखन कार्य में वो नंबर वन पर आते हैं। उनकी उपमा फणीश्वरनाथ से की जाती थी और एक कहानी भी बहुत लिखे हैं, उपन्यास भी लिखे हैं। ठीक है, अभी इनकी कुछ रचनाएँ हम आपको दिखा देते हैं। जैसे इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं बच्चों, जुलूस, अच्छे आदमी, मैला आंचल, ऐसे बहुत से रचनाएँ हैं। ये ज़्यादा ही महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं। गद्य संबंधी देख लीजिए, जो ठेस पाठ है इसमें क्या दिया गया है, इसका सार हम लोग देख लेते हैं। प्रस्तुत आंचलिक कहानी बिहार के ग्रामीण जीवन पर आधारित है। ग्रामीण अर्थात गांव, देहात। इस कहानी के माध्यम से कथाकार ने ग्रामीण जीवन, सामाजिक संबंध, कारीगरी, कारीगरों के स्वाभिमान आदि को बड़े ही सुंदर ढंग से चित्रित किया है, अर्थात वर्णन किया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं बच्चों, एक ग्रामीण व्यक्ति है, कलाकार है, जिसका नाम सिरचन है। उसका कार्य क्या है आप फोटो में देख रहे हैं। अब हम पाठ का प्रारंभ करते हैं। खेती बाड़ी के समय गांव के किसान सिरचन की गिनती नहीं करते। लोग उसको बेकार ही नहीं बेगार समझते हैं। इसलिए खेत खलिहान की मजदूरी के लिए कोई नहीं बुलाने जाता है सिरचन को। क्या होगा उसको बुलाकर, ऐसा लोग सोचते हैं बच्चों। ठीक है, इसका कारण क्या है यह आप देख लीजिए।
दूसरे मजदूर खेत पहुंचकर एक तिहाई काम कर चुकेंगे, एक तिहाई अर्थात वन थर्ड हाँ? तब कहीं सिरचन राय हाथ में खुरपी डुलाता दिखाई पड़ेगा। पगडंडी पर तौल तौल कर पाँव रखता हुआ धीरे धीरे मुफ़्त में मजदूरी देनी हो तो और बात है। अर्थात बच्चों, जब दूसरे मजदूर लोग खेत पर पहुंचकर वन थर्ड काम कर लेते थे, तब कहीं सिरचन वहाँ पर धीरे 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 पगडंडी अर्थात फुटपाथ, पायवाट हाँ आराम से हो जाता था, इसलिए उसको कोई अपने यहाँ पे मजदूरी के लिए रखता नहीं था। ठीक है? आज सिरचन को मुफ्तखोर, कामचोर या चटोर कह लें कोई। एक समय था जबकि उसकी मड़ैया के पास, मड़ैया अर्थात बच्चों घास फूस से बनी हुई झोपड़ी, कुटी बड़े बड़े बाबू लोगों की सवारियाँ बंधी रहती थीं। एक समय ऐसा था बच्चों कि सिरचन का मतलब काम इतना अच्छा चलता था कि बड़े बड़े लोग आते थे उसको बुलाने के लिए। बड़े बड़े बाबू अर्थात बड़े बड़े लोग वहाँ पर आते थे उसे काम पर बुलाने के लिए। कुछ लोग पूछते ही नहीं थे, बल्कि उसकी खुशामद भी करते थे। अरे सिरचन भाई, अब तो तुम्हारे हाथ में यह कारीगरी रह गई है सारे इलाके में। एक दिन भी समय निकाल कर चलो। कल भैया, बड़े भैया की चिट्ठी आई है। शहर से श्रीचंद से एक जोड़ा चिक बनवा कर भेज दो। चिट्ठी में क्या लिखा हुआ है? तो चिट्ठी में यह लिखा हुआ है कि सिरचन से एक जोड़ा चिक बनवा कर भेज देना। चिक अर्थात बच्चों, घास फूस से बना हुआ एक कर्टन पहले ज़माने में ऐसा बनता था, ठीक है? मुझे याद है, मेरी माँ जब कभी सिरचन को बुलाने के लिए कहती तो मैं पहले ही पूछ लेता, भोग क्या क्या लगेगा। मैं अर्थात बच्चों लेखक लेखक पहले अपने माँ से पूछ लेते थे कि आज खाना में क्या क्या बनेगा, भोग अर्थात खाना। माँ हंसकर कहती, जा जा, बेचारा मेरे काम में पूजा भोग की बात नहीं उठाता कभी। इस सिर, इसलिए सिरचन को बुलाने से पहले मैं माँ को पूछ लेता। सिरचन को देखते ही माँ हुलस कर कहती, हुलस कर बच्चों खुश होकर कहती, आओ सिरचन, आज नैनू मत रही थी तो तुम्हारी याद आई। नैनू अर्थात बच्चों मक्खन, ठीक है। घी की डांडी खखोरन के साथ चूड़ा तुमको बहुत पसंद है ना? और बड़ी बेटी ने ससुराल से संवाद भेजा है। संवाद अर्थात बच्चों संदेश।
संदेश भेजा है कि उसकी ननद रूठी हुई है, रूठी हुई है, नाराज़ है। किसके लिए नाराज़ है? तो मोती के शीतल पाटी के लिए। शीतल पाटी मतलब बच्चों चटई, हम्म चटई, और उसको हिंदी में चटाई कहते हैं, मराठी में चटई कहते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए शीतल पाटी, बहुत सारी शीतल पाटी बनाकर रखी हुई है अलग-अलग डिजाइन की। श्रीचंद अपनी पनियाई जीभ को संभाल कर हंसता और कहता, घी की सुगंध सूंघ कर आ रहा हूँ काकी, नहीं तो इस शादी ब्याह के मौसम में दम मारने की भी छुट्टी कहाँ मिलती है। दम मारने के लिए छुट्टी मिलना मुहावरा है, अर्थात आराम करने के लिए समय न मिलना। श्रीचंद जाति का कारीगर है। श्रीचंद जाति का क्या है बच्चों? कारीगर है। उसके अंदर कारीगरी कूट कूट कर भरी हुई है।